Exercise 2.3 question number tenth. इस क्वेश्चन नंबर टेंथ के सेवन्थ पार्ट तक, फर्स्ट से सेवन्थ पार्ट तक क्वेश्चन नंबर एट्थ और नाइन्थ के जैसे हैं, सिर्फ डोमेन और रेंज बतानी है और जो पार्ट है वो सिमिलर है उन्हीं क्वेश्चन के। अब जो इसका एट्थ पार्ट है वो है y is equal to x minus greatest integer function x, और इस फंक्शन को हम बोलते हैं फ्रैक्शनल फंक्शन। ये पीछे बुक में डिफाइन कर रखा है, जहाँ फंक्शन के टाइप बता रखे हैं, वेरियस टाइप, वहाँ बता रखा है कि आपका फ्रैक्शनल फंक्शन बोलेंगे इसको। अब ये फंक्शन डिफाइन कब होगा कि जब आपका x and greatest integer function x is defined for all real numbers. आपका x defined और रियल के लिए और जो ग्रेटेस्ट है ये भी डिफाइंड, तो ओवरऑल जो फ्रैक्शनल पार्ट है फंक्शन है ये क्या होगा, डिफाइंड होगा हर एक रियल के लिए। ज-, अब जो ये x है ये कंडीशन को फॉलो करेगा, और कंडीशन क्या है कि जो x है greater than equal to greatest integer function x less than greatest integer x plus one. ये कैसे है, अब देखो इसकी वैल्यू कितनी आती है, हम पढ़ते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या होता है, किसकी वैल्यू आती है एन, और जो एन है वो होता है n less than equal to x, x से छोटा होता है। मतलब ये जो पूरी वैल्यू है ये किससे छोटी होती है, एक्स से छोटी होती है, तो हमारा जो एक्स है इससे बड़ा होगा, ठीक है। उसके बाद क्या है कि जो एक्स है वो लेस देन होगा greatest integer x plus one. क्यों, यहाँ इस पूरे की वैल्यू क्या आई एन, और जो एन है वो छोटा है किससे, एक्स से, लेकिन अब हम एन में कितना ऐड कर रहे हैं, वन ऐड कर रहे हैं, तो जो ये पूरे की वैल्यू आएगी वो इस एक्स से बड़ी, तो कंडीशन आ जाएगी x greater than equal to greatest x less than greatest x plus one. तो इस कंडीशन से हम क्या करेंगे, हम इनमें से क्या माइनस कर देंगे, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन एक्स। इस इनइक्वलिटी में ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। जब इसमें से ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को माइनस किया तो greatest integer function x minus greatest integer function x कितना आएगा, जीरो। फिर x minus greatest integer function x, फिर ये इनइक्वलिटी, फिर greatest integer function x plus one और minus greatest integer function x, इससे कट गया, यहाँ आया जीरो, ये आया एक्स माइनस ग्रेटेस्ट एक्स और लेस देन वन, क्योंकि यहाँ वन बचेगा। अब इस चीज़ को हमने क्या नाम दिया, वाई, और वाई क्या है, एफ एक्स। तो एफ एक्स आ गया greater than equal to zero और लेस देन वन। तो जो इसकी इमेज है वो कहाँ लाई कर रही है कि ज़ीरो के इक्वल है उससे बड़ी और वन से छोटी। तो जो रेंज है वो इस तरीके के इंटरवल आ जाएगी, क्योंकि इक्वलिटी तो यहाँ इक्वलिटी और इक्वलिटी नहीं है यहाँ पे, तो ये आ जाएगी ओपन इंटरवल, ये हो जाएगी इसकी रेंज। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में आपके पास कोई फंक्शन है, क्या कर रखा है कि एफ एक्स दे रखा है आपको एक्स स्क्वायर, ये फंक्शन दे रखा है। इस टेबल को कंप्लीट करना है, उसकी डोमेन और रेंज बतानी है और फिर उसका ग्राफ बताना है। अब जो ये फंक्शन दे रखा है क्या कह रहा है कि एक्स की वैल्यू माइनस फोर, एक्स की वैल्यू माइनस फोर, तो इस माइनस फोर की इमेज क्या बनेगी, मतलब एफ एक्स क्या आएगा। अब देखो एक्स जब इसमें माइनस फोर करेंगे तो कितना आया सिक्सटीन, माइनस थ्री करेंगे तो नाइन, सिर्फ हमें स्क्वायर करना है क्योंकि जो हमारा फंक्शन हो गया है एक्स स्क्वायर।
माइनस टू है तो कितना आएगा? फोर। ऐसे minus one, zero, one, two, three, ये प्लस फोर तक पूछ रखा आपसे इस क्वेश्चन में, तो इस टेबल को आपको कंप्लीट करना है। फिर इसके डोमेन और रेंज। डोमेन क्या है कि भाई ये एक्स की वैल्यू क्या क्या दे रखी है, माइनस में भी दे रखी है, जीरो भी दे रखी है और प्लस में भी दे रखी है। तो पूरा जो रियल नंबर का सेट है वो क्या जाएगी इसकी डोमेन। अब बात आती है इसकी रेंज की। रेंज क्या होगी, देखो हमेशा इसकी वैल्यू कैसी आई है, पॉजिटिव आई है। माइनस फोर किया तो सिक्सटीन, माइनस थ्री किया तो नाइन, माइनस टू किया तो फोर, माइनस वन करेंगे तो वन, जीरो पे कितनी देगा जीरो, वन पे वन, टू पे फोर, इस तरीके से आपको प्लस में बताना है। तो जो इसकी रेंज है वो भी क्या आ जाएगी, रियल नंबर आ जाएगी। फिर इसका करना है ग्राफ ड्रॉ। ग्राफ को कैसे ड्रॉ करेंगे कि जो हमारा एक्स है वो तो हम इस एक्सिस पे ले लेंगे और जो इमेज बनती है वो ये वाई एक्सिस पे। अब जो एक्स वो क्या है, zero one two three four, four तक ही दिखाना हमें, ऐसे माइनस में minus one, minus two, minus three और माइनस फोर तक। तो ये पॉइंट हमने ले लिया जीरो से फोर और जीरो से माइनस फोर। फिर जो इमेज बनती है वो क्या बनती है, दो चार छः आठ, इस तरीके से बन रही है। तो ये, ये ले लिया टू, टू टू का गैप ले लिया यहाँ पे, two four six eight ten twelve fourteen sixteen, इस तरीके से एटीन। लेकिन हमारा मैक्सिमम कितना है सिक्सटीन, और नीचे हमें लेना नहीं क्योंकि हमारी इमेज कैसी बन रही है, पॉजिटिव बन रही है। तो यहाँ क्या आएगा, देखो जीरो पे, जीरो पे कितनी देगा, जीरो, तो यहाँ आ गया। वन पे कितनी देगा, वन देगा, क्योंकि वन का स्क्वायर करेंगे तो भी कितना आएगा वन। फिर माइनस वन पे भी कितनी देगा, वन देगा। फिर क्या करना है, माइनस टू पे कितनी दे रहा है, माइनस टू पे कितनी देगा, फोर देगा। यहाँ पे टू पे कितनी, ये फोर, माइनस थ्री किया तो कितना आएगा नाइन, और जब प्लस थ्री किया तो नाइन, माइनस फोर किया तो यहाँ सिक्सटीन, और प्लस फोर किया तो यहाँ सिक्सटीन। ये सारे डॉट बन गए, पॉइंट ड्रॉ कर दिए ग्राफ पे। अब इन सबको क्या कर देना है, मैच दिया जाएगा आपका ग्राफ। जब फंक्शन क्या हो, f x is equal to x square. Question number twelfth में भी आपको जो फंक्शन दे रखा है वो दे रखा है एक्स प्लस टेन, मतलब लीनियर फंक्शन दे रखा है। तो जो ग्राफ आएगा वो कैसा आएगा, स्ट्रेट लाइन आएगा। बाकी के जो इसके क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ तक हैं वो सारे ऐसे, सब में ग्राफ ड्रॉ करना, किसी में रेंज पूछ रखी है, डोमेन किसी में नहीं पूछ रखा डोमेन और रेंज। तो इस तरीके से आपको फिफ्टींथ तक क्वेश्चन करने हैं।